बिगडे काम कैसे सुधारें? सबजी में अगर नमक ज़्यादा पढ़ गया है तो उसमें लकडी का कोईला धो कर डाल दें, फिर कुछ देर बाद निकाल लें, नमक कम हो जाएगा. सूप में नमक ज़्यादा पढ़ जाए तो कच्चा आलू काट कर उसके टुकडे करके डाल दें, और धीमी आज पर 10 मिनट पकने दें, आलू के टुकडे नमक सोख लेंगे, सर्व करने से पहले आलू के टुकडे निकाल लें, और सूप में थोड़ा दूद डाल लें, सूप अधी में यदि लाल मिर्च अधिक पढ़ जाए, तो उसमें सौस, नीबू का रस या इमली का रस डाल दें, इससे तीखा पन कम हो जाएगा, चावल में नमक ज़्यादा हो जाए, तो मोसमी सबजियों को काट कर थोड़े से तेल में पका कर चावल में मिला दें, और अच् कटोरी उबला चावल मेश करके मिला दें, सूजी का हल्वा सूखा सा बन गया हो, तो उसे गैस पर गरम करके एक घी से ग्रीस हुई धाली में जमा दें, फिर बर्फी की तरह काट लें, दूद जल गया हो, तो उसमें थोड़ा सा खाने का सोड़ा वच्चुटकी भर नमक डाल कर दूद को दूसरे बर्तन में निकाल लें, जले की बू नहीं आएगी ब्रेड आधी सूप गए हों, तो एक बर्तन में पानी गरम होने के लिए रखें, उसके उपर छलनी रखकर ब्रेड रख दें, दो मिनिट में ब्रेड ताजा हो जाएंगे लोकी या तोरी की सबजी में नमक तेज हो जाए, तो बेसन की बिना नमक की पकोड़ी मिला दें, नमक कम हो जाएगा और स्वाधिष्ट हो जाएगी अगर चावल जादा पक गए हो तो पहले उन्हें ठंडा कर ले, फिर मिक्सी में पीस ले, इसमें बारिक हरधनिया, हरी मिर्च, नमक वा निम्बू का रस मिलाए, इस मिश्रन कीटिकिया बना कर डवल रोटी के चूरे में लपेट कर सुनहरा होने तक तल ले, स्वाधिष् प्यंजन त्यार है, यदि पुलाव में पानी जादा हो गया हो, तो एक साफ मोटा तोलिया पुलाव पर ढखकर कूकर कुछ देर के लिए बंद कर दे, तोलिया अधिक पानी सोख लेगा, गुलाव जामुन सक्त बन गए हो, तो खाने के समय प्रेशर कूकर के कंटेनर में रखकर एक प्रेशर आने तक घरम करें, गुलाव जामुन मुलायम हो जाएंगे, यदि दाल ये सब्जी में हल्दी जादा पढ़ गई हो, तो एक लोहे की चम्मच खूब लाल होने तक गरम करें, वा उसे सब्जी में डुबा दें, फिर धीरे धीरे ठंडा होने दें, हल्दी का रंग कम हो जाएगा, सूखी सब्जी में तेल जादा होने पर सब्जी किनारे लगा कर तेल में थोड़ा सब्बेशन डाल कर भून ले, फिर बाकी सब्जी चला कर मिला ले, सब्जी में सोंदापन तो आएगा ही, साथ ही कुरकुरी भी हो जाएगी, अगर केक सक्त बन गया हो, तो उसको हातों से भुरबुरा कर ले, पतला पतला कस्टर बना कर ठंडा करें, वह उसमें डाल दें, बड़िया स्वीर डिश तेयार है, सब्जी में तेल ज़्यादा पढ़ गया हो, तो सब्जी कड़ाई के किनारे लगा कर निकाल ले, और दाल छोकने के काम ले, चावल में पानी ज़्यादा हो गया हो, तो चावल पकने के बाद उपर ब्रेड के दो स्लाइस रख दे, वे अधिरिक्त पानी सोख लेंगे, ज़्यादा हो गये हो और फाके ना छिल रही हो, तो संत्रों को बरफ पर या फ्रीजर में रख दे, कुछ समय के बाद सक्त हो जाने पर छिलने पर फाके असानी से छिल जाएंगी, सरसो के तेल में या तील के तेल में गरम करते समय यदि ज़ाग उठते हो तो उस समय इमली का एक टुकड़ा डाल दे, ज़ाग नहीं उठेंगे, नीम्बू रखे रखे सूप गए हों तो उन्हें कुछ मिनट खोलते पानी में डाल दे, नीम्बू में से आसानी से रस निकल आएगा, चावलों में गीलापन रह जाए, तो गैस बंद करके गरम तवे या गरम भगोने पर रख दे, वह तली में लगेंगे नहीं और अतिरिक्त पानी भी उड़ जाएगा, आटा गूंदते समया आटे में नमक डालना भूल गए हो, तो आट से दस बूंद पानी में नमक घोल कर परात में डालें, और आटे को फिर से गूंद लें, दोस्तों आपको हमारी ये जानकारी ये दिप्स कैसे लगे और कौन से टिप्स सबसे अच्छे लगे, कومेंट बोक्स में जूरूर बताएं, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें यदि आप हमें फेस्बुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेस्बुक पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें तो दोस्तों फिर मिलते हैं ऐसे ही जबर्दस टिप्स के साथ नई वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद आप सभी का दिन शुब हो अपना ख्याल रखना